Hello friends, welcome back to the channel knowledge bhai ji. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता है, हम डेली इम्पोर्टेंट एमसीक्यू को कवर करते हैं, साथ ही एक सेक्शन को कवर करते हैं, ताकि एक ही video में आपके सेक्शन भी कवर होते रहें और आपकी एमसीक्यू भी की भी प्रैक्टिस होती रहे। तो आज भी हम कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यू लेकर आए हैं। इससे प्रीवियसली video अगर आपने नहीं देखी है तो उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि पर डे हम कुछ एमसीक्यू डिस्कस करते हैं और पर डे आप कुछ ना कुछ एमसीक्यू, कुछ ना कुछ आपकी तैयारी होती रहे। तो डिस्कस करते हैं आज हम इस video में सबसे पहले अपने एमसीक्यू को कवर करेंगे, उसके बाद अपनी सेक्शन को कवर करेंगे। एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से ही आता है, क्वेश्चन पढ़ते आपको पता है इसका सही जवाब ये है इन ऑप्शंस में से, तो आप video को पॉज करके हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप कमेंट नहीं करते हैं, आप कमेंट करेंगे तो उसमें ज़्यादा समय नहीं जाएगा, लेकिन आपको ये चीज़ें पता रहेगी कि मैंने इसका ये जवाब वहाँ पर मेंशन किया था। जब हम किसी का जवाब देते हैं तो हमें खुशी होती है। इसी तरीके से जैसे ही आप जवाब देंगे आपको तो खुशी होगी ही, मुझे भी खुशी होगी। तो सबसे पहले हमारा क्या क्वेश्चन है इसको समझते हैं और इसका क्या जवाब है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। In which of the following section of the CRPC the power to issue commission for the examination of witness in a prison, यानी कि जेल के अंदर, कारावास के अंदर जो कोई विटनेस है उसकी अब क्या करनी है, गवाही करवानी है। तो क्या इसके लिए मजिस्ट्रेट साहब एम्पावर्ड है या फिर कोर्ट एम्पावर्ड है इनके एग्जामिनेशन के लिए कमीशन की नियुक्ति की जाए? ऐसा ऐसा इशू करने की पावर है कोर्ट के पास या नहीं है? है तो किस सेक्शन में है, इन सभी में से कौन से सेक्शन में यह बात की गई है कि कमीशन का गठन किया जा सकता है? तो इससे रिलेटेड है हमारी सेक्शन 271 CRPC की। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। क्या कहता है कि इन सभी में से कौन सा बिल्कुल सही सेक्शंस हैं, सेक्शन के प्रोविज़न हैं जो बात करते हैं समन केसेस के बारे में, जो कि मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा ट्रायबल किए जाएंगे, यानी कि समन केसेस के बारे में CRPC में कौन-कौन से सेक्शन हैं जो बात करते हैं। तो इससे रिलेटेड हमारे सेक्शन हैं 251 से 259 तक, क्योंकि 260 जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि समरली ट्राई किया जाएगा केसेस को, यहाँ से 261 से स्टार्ट हो जाते हैं।
260 से। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इम्पोर्टेंट एमसीक्यू के बारे में कि in which of the following option is the correct according to this statement. क्या स्टेटमेंट है? The power to try summarily is not empowered under section 260 of CrPC. 260 CrPC में यह कहा गया है कि आप केसेस को समरली ट्राई किस तरीके से करेंगे, कौन-कौन से केसेस है, कौन एम्पावर्ड है, कौन से मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड है केसेस को समरली ट्राई करने के लिए। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कौन एम्पावर्ड नहीं है इन सभी में से, तो ये आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन है कोई भी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, कोई भी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, फर्स्ट क्लास के मजिस्ट्रेट और फर्स्ट क्लास के मजिस्ट्रेट जो एम्पावर्ड हैं हाई कोर्ट के बिहाफ पर। तो जब हम section 260 CrPC को देखेंगे तो हमें वहाँ पर फर्स्ट, सेकंड एंड लास्ट ये देखने को मिलेगा। केवल फर्स्ट क्लास के मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड नहीं है जब तक कि उन्हें हाई कोर्ट से एम्पावरमेंट जो है नहीं मिलेगी। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। क्या कह रहा है यह क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को समझते हैं, फिर इसका जवाब, आ, जो है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। क्या कह रहा है कि इन सभी में से कौन सा ऑप्शन है जो बात करता है remarks respective demeanour of witness is provided. सबसे पहले आपको यहाँ पर इसका मतलब पता होना चाहिए, तभी आप इसका सही जवाब बता पाएंगे। यानी कि विटनेस का तो पता ही आपको, गवाह, उनका डेमिनर, डेमिनर का मतलब होता है व्यवहार, क्या बिहेवियर है, क्या कोर्ट उसे भी कंसीडर कर सकती है? बिल्कुल कंसीडर कर सकती है। कंसीडर किस सेक्शन में कर सकती है? तो इससे रिलेटेड है हमारा section 280, 280। अब हम बात करते हैं हमारे आज के जो हमारे क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। क्वेश्चंस नहीं, आज का जो हमारा सेक्शन होने वाला है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आज हमने सेक्शन कवर करनी थी 229, यानी कि 229 सेक्शन को हमने कवर करना था। इसे समझने से पहले आपको एक बारी सीक्वेंस वाइज प्रीवियस सेक्शन पता होनी चाहिए, तभी आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूं जो स्टूडेंट अभी इस video के माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं, जिन्होंने हमारी प्रीवियस video नहीं देखी है उनके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। चैप्टर 18 जो बात करता है कि सेशन कोर्ट के समक्ष किस तरीके से ट्रायल चलाया जाएगा, इससे रिलेटेड हमारे सेक्शन स्टार्ट होती है 225 से। 225 क्या कहता है कि जो सेशन कोर्ट के समक्ष ट्रायल चलाया जाएगा उसमें जो प्रोसिक्यूशन होगा, प्रोसिक्यूशन की तरफ से कौन होंगे, प्रोसिक्यूशन कंडक्ट किया जाएगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा। और केस को स्टार्ट करने से पहले मजिस्ट्रेट साहब जो सेशन कोर्ट के जो भी जजेस हैं वो यह कंसीडर करेंगे कि एक्यूज को केस की कॉपी चार्जशीट मिल चुकी है, जो जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट है वो उसे मिल चुके हैं या नहीं। SECTION 207, 208 CRPC को भी वहाँ पर देखा जाएगा कि उसकी प्रोसीडिंग कंप्लीट हो चुकी है या नहीं। नेक्स्ट सेक्शन आता है जो बात करता है open cases for the prosecution, यानी कि जब भी कोई केस CRPC के SECTION 209 के अनुसार ट्रांसफ़र होके सेशन कोर्ट के समक्ष कमिटमेंट की जाती है, कमिटल किया जाता है, तो ऐसे में जैसे ही यह केस कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष आएगा, कोर्ट ऑफ सेशन की के समक्ष आते ही जो प्रोसिक्यूटर होगा वो एक्सप्लेन करेगा जजेस को। क्या एक्सप्लेन करेगा, वो ये एक्सप्लेन करेगा कि फॉलोइंग चार्जेस जो हैं एक्यूज के ऊपर जो है लगे हुए हैं और यह इस केस में गिल्टी हो सकता है, मेरे पास जो है पर्याप्त प्रूफ है। जो भी पीपी होंगे, पब्लिक प्रोसिक्यूटर होंगे, वो ये डिस्क्राइब करेंगे कि मेरे पास नेसेसरी जो एविडेंस है जो ये शो करेंगे कि ये एक्यूज जो है गिल्टी है, यह सारी चीज़ें जो है बताई जाएंगी। नेक्स्ट सेक्शन आता है 227, 227, जो बात करता है डिस्चार्ज के बारे में, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट और जो भी रिकॉर्ड कोर्ट के समक्ष प्रेजेंट किए जाते हैं उन पर विचार विमर्श करने के बाद और एक्यूज्ड की जो भी सबमिशन है, प्रोसिक्यूशन के जो भी सबमिशन है, उन सभी को सुनने के बाद कोर्ट को यह लगता है कि कोई पर्याप्त ग्राउंड नहीं है प्रोसीडिंग को आगे बढ़ाने का, यहाँ पर गिल्ट प्रूफ नहीं हो रहा है एक्यूज के अगेंस्ट, तो ऐसे में जो एक्यूज्ड है उसे डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है आपको, डिस्चार्ज का मतलब एक्विटल नहीं है। डिस्चार्ज होने के बाद दोबारा भी अगर कोई एविडेंस आता है तो उसमें कार्रवाई को आगे बढ़ाया जा सकता है। साथ ही जब भी किसी एक्यूज को इस तरीके से डिस्चार्ज किया जाता है तो वहाँ पर रीज़न भी रिकॉर्ड किया जाता है कि किस रीज़न पर उसे डिस्चार्ज किया जा रहा है। इसके बाद हमारी नेक्स्ट सेक्शन आती है चार्ज फ्रेमिंग की 228, जो बात करती है कि अगर कोर्ट को यह लगता है कि ग्राउंड बन रहा है, एक्यूज एक्यूज ने जो है क्या किया होगा, इस ऑफेंस को कमिट किया होगा, यह प्रेजम्पशन है जजेस की या प्रिजम्पशन है कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष जो जजेस हैं, जो भी जो भी चीज़ें उन्होंने डॉक्यूमेंट देखे, उनको सुना, एक्यूज की तरफ से, प्रोसिक्यूशन की तरफ से सुनने के बाद यह लग रहा है कि यहाँ पर केस को आगे ट्राई किया जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, इसको आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। पहला ऑप्शन क्या कहता है कि अगर वो कोर्ट ऑफ सेशन के द्वारा ट्राएबल नहीं है, यानी कि उसे कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष नहीं चलाया जाना है, उसका ट्रायल कोर्ट ऑफ सेशन में नहीं होना है, तो ऐसे में कोर्ट ऑफ सेशन क्या करेंगे, केवल चार्ज फ्रेम कर देंगे एक्यूज के अगेंस्ट और केस को ट्रांसफ़र कर देंगे जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट है उसको ट्राई करने के लिए, केस को आगे लड़ने के लिए, या फिर कोई भी अदर जो फर्स्ट क्लास के मजिस्ट्रेट हैं उनको भेजा जाना है तो उनको केस को ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ ही यह निर्देश दिए जाएंगे किसको, एक्यूज को, कि वो उस कोर्ट के समक्ष जो है प्रेजेंट होगा और केस को इस तरीके से ट्राई किया जाएगा जिस तरीके से वारंट केसेस को ट्राई किया जाता है। सेकंड ऑप्शन क्या आता है, या तो ट्राएबल होगा कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष या ट्राएबल नहीं होगा। तो सेकंड ऑप्शन यही कहता है कि अगर कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष उसका ट्रायल चलना है तो ऐसे में जो भी जजेस होंगे कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष वो क्या करेंगे, रिटर्न में चार्ज जो है फ्रेम कर देंगे एक्यूज के ऊपर। और सब सेक्शन टू क्या कहती है, जैसे ही चार्ज फ्रेम किए जाएंगे तो एक्यूज को उन्हें पढ़कर सुनाया जाएगा, एक्सप्लेन किया जाएगा एक्यूज को कि आपके अगेंस्ट ये ये चार्जेस है, क्या आप इसको एडमिट कर रहे हैं या फिर आप इसके लिए ट्रायल के लिए क्लेम करना चाहते हैं। तो यह चीज़ भी जो है कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष जो जजेस हैं उनके द्वारा एक्यूज को कही जाती है कि whether he plead guilty of the offence और चार्ज और the claim to be the trial, क्या वो ट्रायल करना चाहते हैं, आगे केस को बढ़ाना चाहते हैं, इसे लड़ना चाहते हैं, या फिर जो आरोप लगे हैं उसको एडमिट करना चाहते हैं। इसके बाद हमारी नेक्स्ट सेक्शन, नेक्स्ट स्टेप क्या आता है कि अगर जो भी एक्यूज्ड जिसके ऊपर ऐसे चार्जेस लगे हैं वो इस चीज़ को एडमिट कर लेता है कि मैं मैं अपना गिल्ट प्रूफ कर रहा हूं, तो यहीं पर जो भी जजेस होते हैं कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष वो कन्विक्शन जो है दे देते हैं। If the accused plead guilty the जज shall record the plea and may in his discretion, उसके पास उनकी पूर्ण पावर है कि वो उसे कन्विक्ट कर सकते हैं इसी स्टेज के ऊपर। तो आज हमने इस video में इम्पोर्टेंट सेक्शन को कवर किया और अपना जो जो सेक्शन हम हम प्रीवियस video में भी शेयर कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पर भी हमने रिपीट कर ली है। फिर मिलेंगे एक न्यू video में आगे की सेक्शंस को और इम्पोर्टेंट एमसीक्यू को कवर करने के लिए।